हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज JEE main two zero two one का फोर्थ अटेम्प्ट का फर्स्ट शिफ्ट हो गया है। बेसिकली फर्स्ट डे हो गया है जिसमें छब्बीस अगस्त को शिफ्ट वन और शिफ्ट टू के पेपर हमने देखे। ठीक है, I hope आपने मैथमेटिक्स के पेपर अभी एनालिसिस वगैरह देख लिया होगा। मैं आपको एक ओवरऑल शॉर्ट में बताने वाला हूँ कि कैसे क्वेश्चंस हमारे आए हैं, किस तरह का हमारा एक्सपेक्टेड लेवल रहेगा। ठीक है, तो ओवरऑल देखा जाए तो यार जैसे पिछले अटेम्प्ट्स में था, जुलाई के अटेम्प्ट में जैसे कुछ हमारे क्वेश्चंस थे जो बहुत ही इजी क्वेश्चंस मैं कहूँगा, जिनको आप बहुत कम समय में कर सकते हैं ना, फोर्टी सेकंड फिफ्टी सेकंड में भी कर सकते हैं। और कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी थे जिनमें थोड़ा ज़्यादा समय लग गया, तीन से चार मिनट, मतलब some questions were lengthy, some questions were easy, है ना। तो एक मिक्सचर सा है, है ना। ओवरऑल ओवरऑल आप देखिए तो आपको एक हर चैप्टर में से कुछ ना कुछ आता दिखाई देगा ना। किसी शिफ्ट में अगर शिफ्ट वाइज देखेंगे थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, बट जब आप सारे शिफ्ट्स देखेंगे तो आप ये ऑब्जर्व करेंगे तो मोर और लेस सारे चैप्टर्स को टच किया जाता है, तो आपको तो सारे ही पढ़ने हैं ना। और अगर हम आने वाले शिफ्ट्स की एक्सपेक्टेड की बात करें तो यार आप देखिए, अगर आपने पढ़ाई करी है, अगर आपने जैसे प्रॉब्लम टाइप्स देखी है ना, तो स्टैंडर्ड ही आ रहा है, कुछ भी आउट ऑफ the box नहीं आएगा ना। ऐसा कुछ नहीं होगा कि भैया आपको बहुत ज़्यादा कुछ सोचना पड़ रहा है, बस वैसे ही नॉर्मल पेपर हैं जैसे jee main के पेपर होते हैं ना। तो jee main का पेपर अब बोर्ड से कंपेयर करेंगे तो उससे थोड़ा हायर लेवल का होगा ही, बट jee main के स्टैंडर्ड के हिसाब से करेंगे तो jee main level का पेपर है, कोई भी मुश्किल बात नहीं है। अगर आपने jee main की तैयारी करी है तो आप इसको डेफिनेटली सॉल्व कर सकते हैं। कोई ऐसा नहीं है कि एडवांस का पेपर हमारे पास jee main में आ गया ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आ, in the nutshell it is that आप सारे एरियाज को टच करें, अपने फॉर्मूलाज को रिवाइज करते रहे ना, और नेगेटिव मार्किंग से बचे। मैं ये कहूँगा नेगेटिव मार्किंग से नंबर आपके कम हो जाएंगे। और अगर आप किसी क्वेश्चन को या आपको लेंदी लग रहा है तो उसका उसके ऊपर आप स्टक ना हो ना, क्योंकि अगर वो लेंदी लग रहा तो हो सकता है उसके आगे वाले क्वेश्चंस जो ईजी हो जाएं। तो वो जैसे स्ट्रेटजी आपके साथ डिस्कस की थी ना, अटेम्प्ट करने का थोड़े दिन पहले सेशन लिया था कि कैसे पेपर अटेम्प्ट करना, तो उसको फॉलो करिए। दो घंटे में आप सारे सेक्शंस देख लीजिए, फिर आपको जिस सेक्शन में ईजी लगे उसके बेसिस पे आप आ, उस सेक्शन को अटेम्प्ट कर सकते हैं और टाइम को एलोकेट कर सकते हैं। दो तीन दिन पहले ही हमने ये सेशन लिया था ना, इसी चैनल पे आपको वीडियोज़ में मिल जाएगा। तो overall I would say that कोई भी घबराने की बात नहीं है। It is a very very doable paper. जो आपको अगर कोई बोलता है, कोई आपका फ्रेंड बोलता है या आपका कोई ऑनलाइन रिएक्शन मिलता है जो बोलता है पेपर बहुत टफ था, ठीक है, वो बेसिकली फिर यार पढ़ के नहीं गया होगा, इसीलिए वो बोल रहा है बहुत टफ है। पेपर तो कभी भी टफ आया ही नहीं है, ठीक है। ऑल the attempts जो पीछे भी हमने देखे हैं, all the attempts have been doable attempts. हाँ, कुछ एक अटेम्प्ट्स लेंदी जरूर हो जाते हैं, कुछ एक क्वेश्चंस लेंदी जरूर हो जाते हैं, है ना, बट इसका मतलब ये नहीं कि हम उन क्वेश्चंस को कर ही नहीं सकते।
We should be able to solve a decent amount of questions and we should be able to get decent score. अगर हम अपनी शिफ्ट में बेस्ट दे देते हैं तो मेरे हिसाब से हमारा परसेंटाइल अपने आप टॉप रैंक्स में चला जाएगा। तो हमें अपनी शिफ्ट पे फोकस करना है, हमारी शिफ्ट कैसे आ रही है। हमारा पेपर अगर लेंदी भी आ गया है तो कोई घबराने की बात नहीं, आपके लिए ही लेंदी नहीं होगा, सबके लिए लेंदी होगा, ठीक है। बट अभी के लिए मैं देखूँ तो ओवरऑल मॉडरेट पेपर आप कह सकते हैं, ईजी टू मॉडरेट वाली साइड में रखूंगा मैं, मॉडरेट से डिफिकल्ट वाली साइड में नहीं जाऊंगा। It is easy to moderate both the shifts, we can say that. And standard problem types है, कुछ भी मैं uh, जैसे मैंने पहले कहा कि कुछ भी ऐसा नहीं है कि जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा दिमाग लगाना पड़े, ठीक है, जिसके लिए आपको एडवांस के कॉन्सेप्ट चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। Most of the questions are doable questions, are those are well within the syllabus of J E E main, ठीक है। सो, आने वाले अटेम्प्ट्स के लिए मैं जो बच्चे जाने वाले हैं, कल जाने वाले या आगे जाएंगे थर्टी फर्स्ट को, फर्स्ट को, सेकंड को, तो मैं यही बोलूँगा कि आप अपने आ, आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखें, ठीक है, और जो आपने प्रिपरेशन करी है उसको बस फाइन ट्यून करें, रिवाइज करें और बस अपना बेस्ट दे के आए यार, है ना, कॉन्फिडेंस के साथ जाए। <clears throat> कभी भी मन में ये ना रखें कि यार पेपर बहुत टफ आएगा, मैं कैसे करूँगा। बिल्कुल चिंता की, घबराने की बात नहीं है, सब कुछ जो आपने पढ़ा है उसी में से आएगा। Nothing will come out of what we have taught you. Okay, so I wish you all the very best and I hope you get the desired percentiles, the desired ranks and the desired branches in your uh, colleges, dream colleges. All right, so thank you, bye bye, please do take care of yourself.